चलिए आज की इस वीडियो में हम सीख लेते हैं इस तरीके का 3D design तैयार करना। बिल्कुल ही आसान है। ऐसा डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक गोला लेंगे, यानी कि सर्कल। अगर आपको गोला बिल्कुल परफेक्ट बनाना है तो आप गोला को इस तरीके से खींचेंगे और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल दबा देंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट गोला तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये हमारा परफेक्ट गोला तैयार हो चुका है। अब हमको क्या करना है कि इसके अंदर कोई भी gradient color फिल करना है, जिस तरीके का आप थ्री बनाना चाहते हो। जैसा कि मैं पहले ये वाला कलर फिल करता हूँ। तो gradient color फिल करने के लिए हम अपने कीबोर्ड से जी प्रेस करेंगे और यहाँ से पकड़ करके यहाँ पे खींच देंगे। अब ये जो छोटा सा बॉक्स आप देख रहे हैं, इसमें हम यहाँ से सियान कलर फिल करेंगे और ये जो दूसरा वाला पार्ट है इस पर क्लिक करके इसमें हम ब्लू कलर फिल कर देंगे। उसके बाद हम फिर पिक टूल पर आएंगे और इसका आउटलाइन ख़त्म कर देंगे। आउटलाइन ख़त्म करने के लिए आप ये ऊपर देखेंगे, यहाँ पे नन लिखा रहता है, इस पर राइट क्लिक करना है, ओके नहीं करना है। ओके करेंगे तो इसका पूरा कलर ख़त्म हो जाएगा। आउटलाइन के लिए आपको राइट क्लिक करना है। तो ये तो हमारा कलर फिल हो चुका है। अब हम अपने कीबोर्ड से शिफ्ट दबाएंगे और इसको इस कोने से पकड़ के थोड़ा सा अंदर की जानिब खींचेंगे जितना हमको ज़रूरत होगी। उसके बाद अपने माउस का राइट वाला बटन क्लिक कर देंगे। फिर इसके बाद आप ऊपर यहाँ पर आ जाएंगे, मिरर हॉरिजॉन्टली इस पर क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे हमने आप देखेंगे मैंने मिरर हॉरिजॉन्टली पे क्लिक कर दिया तो ये इस तरीके का डिज़ाइन बन गया। अब अगर इस तरीके का बनाना है तो हमको क्या करना है, फिर इसी को हम यहाँ से यहाँ एक कॉपी बनाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, इसका डुप्लीकेट हो जाएगा। और अब अंदर वाले को सिलेक्ट करेंगे, शिफ्ट के साथ इसको भी थोड़ा सा अंदर ले जाएंगे यहाँ पर और राइट क्लिक कर देंगे, इसका डुप्लीकेट बन गया। अब इसमें हम ब्लैक कलर फिल कर देते हैं। आप देखेंगे इस तरीके से ये बन गया। और ये जो तीसरा वाला है ये भी बिल्कुल सेम है, सिर्फ हमने कलर चेंज कर दिया है और बाहर वाले हिस्से को ब्लैक कर दिया है, अंदर वाले हिस्से को भी ब्लैक कर दिया है। तो आप ट्राई करिए, देखिए बनता है कि नहीं बनता है। अगर बन जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बता दीजिए।